हाई गाई मैं हूं कॉर्म अन्डाल और आप देखने मुझे देश ऑनलाइन पर होली की छुट्टी के बाद आज सुप्रीम कोड में फिट से सुनवाई शुरू हो गई है करूना वाइरस के खतरे से आप कह सकते कि सतर्ग सुप्रीम कोड में एंट्री अब स्केवल केवल थर स्कैनिंग के बाद ही अब आप सुप्रीम कोड के अंदर एंट्री ले से उसके बाद ही परिसर में आपको एंट्री मिल लेगी और मिल पाने के बाद बायस के खतरे से जो सुप्रीम कोड के काम का आज है वो फिलाल सीमित कर दिये गए के बन शे कोड में सुनवाई कोड सुप्रीम कोट के इस जो आकेसे के कदम से काफी जादा फाइदा मिलेगा और ये जो कदम है काफी अच्छा कदम उनने उठाया आईए देखे हमारे इस खास रिपोर्ट में कैसे सुप्रीम कोट के अंदर करोना वारिस के खत्रेस से एंट्री थर्मल स्कैनिंग के द्वारा हो रही है आईए देखे हमारे इस खास रिपोर्ट में तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि कैसे सभी लोग line लगा के खड़े वे सुप्रीम कोट के अंदर entry करने के लिए पर बिनä thermal scanning के सुप्रीम कोट के अंदर अब entry नहीं होगे thermal scanning के बाद और सरीर के तापमान जाचने के बाद ही अब सुप्रीम कोट में आपको entry मिलेगी आप देख सकते कि इस लाइन में सभी लोग एक साथ खड़े वे चाहे वो वकील हो या फिर अपने केस की सुनवाई के लिए या अपने केस के लिए आएवे लोग हो सभी लाइन में खड़े वे है थर्मल स्कैनिंग का इंतजार कर रहे हैं और उसके बाद ही उन्हें सुप्रीम कोट के अंदर एंट्री मिलेगी और सुप्रीम कोट के अंदर एंट्री के बाद भी कोट रूम में भी एंट्री अभी सीमित कर दी गई है और कोट रूम के अंदर सिर्फ 6 बैंची लगा रखी है तो जिस तरीके से सुप्रीम कोट के अंदर अभी एंट्री चल रही है किस तरीके से thermal scanning हो और यह वो एक काफी अच्छा कदम है करूरा वाइरोस को मद्य नदर रखते वे Supreme Court ने यह काफी अच्छा कदम उठा रहे है कि आप देख सकती कि कैसे वहाँ पे दो लोग खड़े वे है जो बारबल था एक उनके पहाथ में भारत के तीन पिलर के बाद चौथा पिलर जो आता है वो है Supreme Court Supreme Court में अगर करोना वाइरस का आतंग फैल गया तो शायद देश को काफी बड़ा नुकसान हो सकता और इसी नुकसान से बचने के लिए Supreme Court ने जिस तरीके के कदम उठाए वो एक काफी अच्छे कदम है और इसको मद्दे नदर रखते हुए करोना वाइरस के आतंग जो मचा रखे है करोना वाइरस के साथ साथ Supreme Court अपना काम चालू रखे हुए है ताकि देश आगे बढ़ता रहे और ये काफी एक अच्छा कदम है क्योंकि पूरे देश में महामारी की तरह फैल चुका है और दो मोते अब तरक भारत में हो चुकी है और कम से कम नबच से ज़ादा मामले सामने आ चुके है भारत से अगर पूरी दुनिया के बात करें तो 6000 से भी जादा लोग मारे चां चुके है और अकेले चाइना में ही 3.500 से जादा लोग मारे गए है और इसके बात बात करें तो यूएस में यूएस में भी 11 साल बात पहली बार इमर्जेंसी लगी है भारत के भी 11 स्टेट्स में स्कूल कॉलेजिस बंद कर दिये गए है दिल्ली सरकार बेट स्कूल कॉलेजिस के साथ साथ सिनीमा हॉल भी बंद कर दिये तैसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहिए वार साथ हमारे सब्सक्राइब करें हमारे चानल देश ऑनलाइन बेल्स आफ पीपल और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले ताकि आप अपडेट वाए हमारे नई वीडियो से